हेलो डियर स्टूडेंट, हाओ आर यू, आज हमें बच्चों न्यू चेप्टर स्टार्ड करना है, चेप्टर का नेम है फ्रेक्शन्स, एक्ससाइज है 4.1, आपका 4 चेप्टर है फ्रेक्शन, उसकी 1st एक्ससाइज है, जैसे उसमें फ्रेक्शन में हम क्या करेंगे, हमें उन्होंने स्टार कलर किये हुए है, कुछ स्टार अंकलर है, फिर्स्ट कोशन उन्होंने पूछा है, राइट दा फ्रेक्शन ओफ कलर्ड स्टार, जो स्टार कलर किये हुए है, उनकी क्या फ्रेक्शन है, तो कैसे निकालेंगे, फिर्स्टली आप टोटल स्टार काउंट कर है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 total star कितने है हमारे पास 9 और color कितने है 1 2 3 4 तो उपर के आगया 4 नीचे के आएगा 9 हमें color की निकालनी थी न तो उपर आएगा जो value color है जितने star color है वो उपर आएगा नीचे के आएगा total total कितने star थे 9 और color कितने है 4 ऐसे ही अगर हमें पुछा है write the fraction of star without color नीचे तो आपने हमेशा ही total write करने है भी total कितनी चीज़े है जैसे हमारे पास uncolored कितने है 1 2 3 4 5 uncolored कितने हो गए 5 और total कितने है 9 तो fraction के आगी 5 by 9 I hope आपको colored और uncolored समझ आ गए होगा यह आपकी exercise 4.1 है first time में ने समझा दिया आपको book पर ही करना है यह काम firstly color की fraction लिखनी है फिर uncolored ऐसे ही second में उन्होंने ice cream बनाई हुई है color देख लेना कितनी है और uncolored यह अपने आप करोगे ऐसे ही third sum में आपको balls बनाई हुई है उन्होंने पुछे color ball कितनी है और uncolored कितनी है color में जैसे देखो color कितनी है one two three four five six six color है और total कितनी है one two three four five six seven eight nine ten eleven नीचे के आएगा eleven और write the fraction of ball without color without color count करो one two three four five five uncolored है और total कितनी थी बच्चो eleven ऐसे ही आपको ice cream वाला sum करने है और जो यह इदर four sum दिया हुआ है यह आपको बाद में कराया जाएगा यह आपको अभी नहीं करना आपको first first three sum आपको book पर करने है only first three sum ही आप book पर करोगे जैसे देखो exercise four point two में आपको क्या होगा एक box बना हुए है उन्होंने पूछ लिया यह color कितनी है color one है और total box कितनी है one two three तो यह यहाँ पे three आ गया इसको हम क्या लिख सकते है उपर क्या लिखा हुआ one नीचे क्या आएगा third यह क्या बन गया one third ऐसे ही triangle बनी हुए है उसका half portion color है तो यह क्या थे part कितनी है two और color कितनी है one इसको हम क्या बोलेंगे बच्चो half ऐसे ही आपके book पर समदिया हुए है कुछ देखो उपर लिखा हुआ है match the falling जैसे यह क्या one color है और two box है तो यह क्या हो गा one by two से match करेंगा one by two इदर है तो इसको हम क्या बोलते है half यह कितने box है one two three four और color एक ही color है तो यह क्या हो गया one by four से और one fourth का है यह रहा one fourth ऐसे ही कोई और सम देख लो जैसे यह one two three three है उनमे two color है तो यह two by three हो गया two by three हमने टून लिया यह रहा और two third का है यह रहा two third फसली आपको fraction से match करना है फिर English वाले word से match करना है I hope आपको समझा आ गया होगा आपको कैसे करना है second है बच्चो match the falling जैसे one by ten है इसको क्या लिखेंगे one tenth का है यह रहा one tenth one by two को हम क्या बोलते है हाँ जैसे one by six है यह रहा हम देख लो one by six इसको बोलेंगे one sixth one और six year I hope आपको second box समझा गया होगा third है fill in the blanks दिया हुआ है one by three part of nine gavas one by three part of nine gavas कैसे करेंगे देखो one by three part of nine gavas one by three of ka meaning multiply nine और three बन्जा three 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 जा nine तो अंसर क्या आया three one by six part of twelve toffees one by six multiply twelve six बन्जा six six two जा twelve तो अंसर आया two one by six part of eighteen ice cream one by six multiply with eighteen six बन्जा six six three जा eighteen तो अंसर क्या आया आपका three ऐसे ही दुबारा देख लो जैसे हमने ही यहाँ पे कैसे करना है one by three multiply with nine three बन्जा three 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 जा nine तो अंसर क्या आया only three one by six multiply with twelve six one जा six six two जा twelve तो अंसर आया two one by six multiply with eighteen तो यह क्या आएगा six बन्जा six six जा eighteen तो क्या आएगा three one by four multiply with sixteen four बन्जा four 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 जा sixteen तो अंसर आया four ऐसे ही आपको इसके बाकी पार्ट करने है यह सारा वर्क आपको बुकपे करने है four point one के three समय यह आपको बुकपे करने है four point two का फर्स्ट पार्ट भी आप बुकपे करोगे second भी book पे करना है third भी book पे करना है आज का work सारा book पे है not book पे कोई work नहीं करना और अच्छे से neat and clean pencil से work करना है